अगली खबर करनाल से आ रही है जहां महाप्रभाव श्री घंटाकरन महावीर देपता के अफ्तरन दिवस होने के कारण वर्षबर की सरवाधिक महतब पुरन कृपा दिवस क्रिशन 14 के उपलक्षमी करनाल में विशेश भक्ति में कारिक्रम का आयोजिन किया गया जियां सूरदे से देर शाम तक श्रधालों की भारी उपस्तिती नहीं और मंदिर परिसर में चहल पहल देखने योगे थी देवी कृपा से अपनी जोलियां भणने के लिए स्थानिय तथा बाहर से सैंक्रों श्रधालों उपस्तित हुए दिन बर भक्त जनों का तांता लगा रहा सरप्रथम श्री घंटा करन बीज मंत्र के सामुहिक जाप के द्वारा देवी शक्ति का आवान करते हुए सभी के कुशल श्रेम तधा अनुकूलता की काम ना भी की गए शांत मूर्ती महासादवी प्रमिला ने कहा कि श्री घंटा करन देवताती श्रै प्रभाव शाली शक्ति संपन गृपा निधान देवता हैं जो खुले हातों से जोलियां भर कर याजकों को माला माल कर देते हैं इनके दरपर सच्चे मन से आने वाला भक्त कभी भी निराश नहीं होता है इनकी उपासना सारे भय का निवारन कर व्यक्ति को निर्भे बनाती है जियां वैदिक संस्कृती तता श्रमन संस्कृती की दोनों धाराओं जैन तता बोध मेन का गरी मामई एवं प्रभावी तो पूर्ति के लिए परयोग में लाई जाने वाली मंत्र साधना में श्री घंटा करन कल्प का विशेश्थान था जिसके अंत्रगत् भेन-भंपरियोजनों के लिए संकत मोचक, MANOCामना, पूरक, SHRI घंटा करन देवतों की एनेक मंत्रों की विवस्ता एवं सैयोजना की ग यह जो है यह बावन वीरों में से इससे घीर शिरोवनी और वीरों के परश्ण लें इनको घेना परिता गौर्ण पुर्ण इस ठाव प्राथ हुआ है यह बहुत ही समयर्जश्टी उन्य के जाते यह अपने और दूश्रों के कई भाव जाज सकते हैं बेशिक्ति में यह अपने बक्तों पर अपनी एहट की उत्वाजश्टी का वर्शन करते रहते हैं और आपकी अबत्यों और दुपत्यों को नाश करके आपका जीमन सुख में शांती में बना देते हैं इसे आप अपने सभी अजांते और ओटे कार्ये शांती पूरा करते हुए उत्तों तर अपने जीमन में अगश्रों के परेड़ाते हैं J.B.D. Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Raj Gharana and the finest banquet hall, Jyothi Garden World class catering, centrally air condition, lush green lawns state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Raj Gharana and Jyothi Garden A J.B.D. Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए bell icon को क्लिक कर हमारे चैनल को like, share and subscribe करे हैंने वाद